Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है थर्टीन ऑफ अगस्त, बात करेंगे yes bank के बारे में। आज yes bank में तकरीबन डेढ़ प्रतिशत से ज़्यादा की गिरावट देखने के लिए ज़रूर मिली है, लेकिन यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको यहाँ पर गिरावट को थोड़ा समझना पड़ेगा। देखिए, टेक्निकल चार्ट पर अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि दो दिन लगातार यहाँ पर देखिए अपर सर्किट लगे हैं और यहाँ पर जो गैप बने हैं डेफिनेटली उनको फिल किया गया है आज की तारीख में। तो देखिए, आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है वो चीज़ मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा आरएसआई है, जैसा मैंने आपको कहा था कि यहाँ पर एक रेंज जो है वो शिफ्ट होती हुई नजर आ सकती है, जो कि देखिएगा यहाँ से 40 से लेके 60 के लगभग होगी। यानी कि ये जो रेंज होती है 40 से 60 के बीच, वो बेसिकली एक साइडवेज मूवमेंट होता है और यहाँ पर बेसिकली हमको एक साइडवेज मूवमेंट देखने के लिए मिल सकता है। और यहाँ पर देखिए जिस तरीके से अब हमारा आरएसआई है जो कि 44 के लगभग है, तो देखिए यहाँ पर आरएसआई अगर अब इससे नीचे आता है और 40 पर जाकर सपोर्ट लेता है तो डेफिनेटली वो एक नई जगह होगी बाय करने के लिए। लेकिन वो तब होगी जब यहाँ पर एक रिवर्सल बनेगा, यानी कि यहाँ पर एक कैंडल बनेगी जो कि ग्रीन होगी और वो हमको रिवर्सल का साइन देगी कि बेसिकली यहाँ पर सपोर्ट लिया है 40 के आरएसआई पर और यहाँ पर रेंज जो है वो शिफ्ट हो चुकी है 40 टू 60 और उसके बाद ये फिर से हमको मूव करता हुआ दिखाई देगा ऊपर की तरफ। बहरहाल ये चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि दो दिन आप देख सकते हैं यहाँ पर बेसिकली अगर यहाँ पर हमारे जो अपर सर्किट लगे हैं इसमें देखिएगा हमारा वॉल्यूम बहुत ही कम रहा है, लेकिन आज की तारीख में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यहाँ पर जो वॉल्यूम डेवलप हुआ है वो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा है। आपको सिर्फ ये नहीं देखना कि यहाँ पर जो हमको वॉल्यूम देखने के लिए मिल रहा है वो बेसिकली रेड है। देखिए यहाँ पर अगर किसी ने बेचा है तो डेफिनेटली किसी ने खरीदा है, इस चीज़ को आपको समझना चाहिए। तो यहाँ पर अगर ज़्यादा से ज़्यादा ये अगर नीचे आता है तो ये इस कैंडल तक नीचे आ सकता है और उसके बाद ये मूव करता हुआ आपको ऊपर दिखाई पड़ेगा, जिसका कारण क्या है। देखिए कारण मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि यहाँ पर आरएसआई पे ये सपोर्ट लेगा और डेफिनेटली ये सपोर्ट लेगा और उसके बाद फिर से आपको ऊपर जाता हुआ ही दिखाई पड़ेगा। तो अभी की जो सिचुएशन है उसको आपको समझना चाहिए और लगातार यहाँ पर जो कंटिन्यूस तेजी बनी हुई थी उसमें डेफिनेटली आज की तारीख में Profit Booking है, इस चीज़ को आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ उसका आपको यहाँ ध्यान रखना चाहिए। देखिए यहाँ पर एक गैप बना हुआ है जिसको ये फिल कर रहे हैं, डेफिनेटली ऊपर जाएगा जैसे ये यहाँ पर सपोर्ट लेगा, उसके बाद ये अपने गैप को फिल करेगा और उसी तरीके से एक छोटा सा गैप यहाँ पर है उसको भी फिल करेगा। तो इस चीज़ को आपको समझना चाहिए और इसकी डायरेक्शन को समझना चाहिए कि ये कहाँ पर मूव करने वाला है। ऐसी छोटी मोटी गिरावट से आप बिल्कुल भी मत घबराइए कि यहाँ पर इस तरीके का वॉल्यूम जो डेवलप हुआ है उसमें देखिएगा आपको इस चीज़ को समझना चाहिए कि यहाँ पर जो माल बेचा गया है वो किसी ने खरीदा भी है और डेफिनेटली यहाँ पर आपको हल्की सी गिरावट और देखने के लिए मिल सकती है, जो कि तकरीबन देखिएगा यहाँ पर जो सपोर्ट जो है 14.8 के लगभग है, यानी कि यहाँ से आपको ये घूमता हुआ दिखाई पड़ेगा। और आज की तारीख में भी देखिएगा यहाँ पर आपको खरीदारी ही देखने के लिए मिलेगी। चूंकि यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज की तारीख में तकरीबन बहत्तर करोड़ से ज़्यादा की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और तकरीबन सैंतीस करोड़ से ज़्यादा क्वांटिटी डिलीवर होती हुई नजर आ रही है, जिसमें से देखिएगा इक्यावन प्रतिशत से ज़्यादा हमको डिलीवरी क्वांटिटी देखने के लिए मिल रही है। अभी भी देखिएगा आठ लाख इक्कीस हज़ार से ज़्यादा क्वांटिटी Buying में लगी हुई है, जो कि 15.85 के लगभग है। तो यहाँ पर आप इस चीज़ को देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि सिचुएशन अभी क्या है। आप अभी ऐसे मत घबरा जाइएगा कि यहाँ पर अब हमें बेच देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको थोड़े से लंबे समय के लिए रखना चाहिए, थोड़े लंबे ड्यूरेशन के लिए आप रखेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पर बढ़िया मुनाफा बनाएंगे। ऐसी छोटी मोटी गिरावट, Profit Booking तो होती ही रहेंगी, क्योंकि देखिएगा यही एक तरीका है, कोई भी स्टॉक सीधे ऊपर नहीं भाग जाता, वो इसी तरीके से काम करता है एक सीढ़ियों की तरह। तो आपको उस चीज़ को समझना चाहिए, इस स्टेप बाय स्टेप ऊपर जाएगा, इस चीज़ को आप यहाँ पर समझ सकते हैं। और जो जाने का कारण है वो भी मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पर जो भी हमारे गैप बने हुए हैं उनको डेफिनेटली ये फिल करेगा और फिर से आपको उस रेंज में दिखाई पड़ सकता है। बस आपको ध्यान इस चीज़ का रखना है कि अभी ये 40 के लगभग जब दोबारा सपोर्ट लेगा तो डेफिनेटली वहां पर एक रिवर्सल सिग्नेचर बनेगा जो कि हमारी कैंडल हमको शो करेगी, यानी कि वो बाय करने के लिए इंडिकेशन होगा। और उसके बाद फिर से रेंज जो है वो 40 टू 60 के बीच में होगी, जो कि एक साइडवेज मूवमेंट होता हो सकता है। और उस साइडवेज मूवमेंट में आपको समझना है कि कहां पर डायरेक्शन बनेगी। तो इस चीज़ को आपको यहां पर समझना है और उसी के साथ काम करना है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पर खत्म करता हूं। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप में शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू।